मैं अब थोड़ी सी बात करना चाहूंगा मैक्स हॉस्पिटल वाले मसले पर, जिसमें डीजीएचएस ने मैक्स अस्पताल के लाइसेंस को तत्काल प्रभाव से रद्द किया, जिसका दिल्ली की जनता ने बाहें फैलाकर स्वागत किया और पूरे देश में ये जो एक किस्म का कॉरपोरेट मेडिकल टूरिज्म का जो कल्चर चल पड़ा है, जिसके चलते वर्ल्ड क्लास हेल्थ सर्विसेज आम आदमी को मुहैया नहीं हो पा रही हैं और जो लोग इससे प्रताड़ित हैं वो सब खुश थे कि एक सरकार ने दम दिखाया है, इन कॉरपोरेट हॉस्पिटल के खिलाफ एक्शन लेके ये साबित किया है कि सरकार यदि जनता ने चुनी है तो सरकार जनता के लिए काम करेगी, कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स की जेब में नहीं बैठेगी। लेकिन जब यह हुआ तो कुछ लोग परेशान थे। Bhartiya Janta Party के सांसद और दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष माननीय मनोज तिवारी जी को बहुत पीड़ा हुई, बहुत तकलीफ हुई। वो इस बात के फेवर में नहीं थे। हालांकि ये बात दिल्ली की जनता के समझ में नहीं आई कि उन्हें हमने चुना है कि मैक्स अस्पताल के मालिक ने चुना है। उन्हें हमारी आवाज बुलंद करने के लिए संसद भवन भेजा गया कि मैक्स अस्पताल के साथ खड़े होके उन सभी लोगों की उम्मीदों पर पानी फेरने के लिए उनको चुना गया है, जो अपेक्षा करते हैं कि सांसद के रूप में वो अपनी भूमिका तय करेंगे, एक, एक लोक कल्याणकारी भूमिका तय करेंगे। आज अभी अभी जो जानकारी आई है कि जो अपीलेट अथॉरिटी है, अपीलेट अथॉरिटी ने डीजीएचएस के लाइसेंस के रद्दीकरण के आदेश को स्टे कर दिया। मुझे लगता है कानून के मुताबिक जो संबद्ध विभाग होंगे वो इस पूरी घटना पे कार्रवाई करेंगे, अपनी प्रतिक्रिया देंगे, अच्छी बात है। पर एक दिल्ली का नागरिक होने के नाते मन में बड़ी पीड़ा होती है कुछ ऐसी घटनाओं को देखने के बाद। ये कौन लोग हैं, कहां से आते हैं ये लोग जो बार-बार माफियाओं के साथ खड़े हो जाते हैं, जनता के हित के खिलाफ खड़े हो जाते हैं। दिल्ली की सरकार राशन वाला गरीब को राशन नहीं देता, राशन का लाइसेंस कैंसिल करती है, कुछ लोग उस राशन माफिया के साथ खड़े हो जाते हैं। एक प्राइवेट स्कूल शिक्षा माफिया बनके मनमानी फीस वसूलता है, दिल्ली की सरकार उसे टेक ओवर करने का मन बनाती है कि शिक्षा का जो बाजारीकरण उसे रोका जा सके। कि अचानक कोई आता है और चुनी हुई सरकार के उठाए जाने वाले इस कदम पे स्टे लगा देता है। और अब जबकि मैक्स अस्पताल की लापरवाही को देखते हुए कड़ा संदेश देने के उद्देश्य से मैक्स अस्पताल का लाइसेंस रद्द किया जाता है, तो अपीलेट अथॉरिटी, ध्यान दीजिएगा, आम आदमी की पहुंच नहीं होती है अपीलेट अथॉरिटी में कि इतने जल्दी वो एक्शन करवा सके। पहले हियरिंग में ही अपीलेट अथॉरिटी इतनी तेजी से जांच पड़ताल करके इस नतीजे पर पहुंच जाती है कि लाइसेंस रद्द करने का जो फैसला है वो गलत है और लाइसेंस रद्दीकरण के फैसले पर स्टे ले लेती है। बहुत पीड़ा होती है मन में कि उन परिवारों के साथ फिर कौन खड़ा होगा जिन्होंने अस्पताल की लापरवाही की वजह से अपने नौनिहाल खोए हैं, अपने घर का दीपक खोया है, अपने घर का मासूम बच्चा खोया है। मैं समझना चाहता हूं कि अपीलेट अथॉरिटी में वे कैसे लोग बैठे हुए हैं जिनका मन तो पिघलता है एक बड़े अस्पताल के लिए, लेकिन जिस परिवार ने अपने एक नवजात शिशु को जो कुछ दिन गुजार पाया इस दुनिया में खो देता है अस्पताल की लापरवाही की वजह से, उसके साथ खड़ा होने का मन अपीलेट अथॉरिटी में बैठे हुए लोगों का नहीं करता है। ये कैसे लोग हैं? इनका दिल मैक्स अस्पताल के लिए तो धड़कता है, लेकिन अस्पताल की लापरवाही से मरने वाले परिवारों, मरने वाले लोगों के परिवारों के साथ इनका मन नहीं करता खड़ा होने का, इनका दिल नहीं धड़कता, इनके आंख से आंसू नहीं टपकते। सोचने वाली बात यह है कि अपीलेट अथॉरिटी ऐसा तेज निर्णय खुद कर रही है या किसी के इशारे पे कर रही है, यह बड़ा सवाल है। और जिन तीन घटनाओं का मैंने जिक्र किया, अगर आप उसकी तह में जाएं तो शायद तस्वीर खुद ब खुद आपके सामने स्पष्ट हो जाएगी कि दिल्ली हाईकोर्ट के निर्णय आने के बाद जो दिल्ली के नए लाट साहब बने, उनकी भूमिका भी सवालों के घेरे में है।
एलजी साहब को बताना पड़ेगा कि दिल्ली का प्रशासनिक मालिकाना हक अगर उनको मिला है तो उनकी जवाबदेही, जिम्मेदारी दिल्ली की जनता के प्रति है या बड़े-बड़े कॉरपोरेट अस्पतालों और अलग-अलग क्षेत्रों में माफिया की भूमिका में आकर दिल्ली की जनता का खून चूसने वालों के प्रति। दोस्तों, यह बड़ा सवाल है, हमें फैसला करना पड़ेगा, हमें लकीर खींचनी पड़ेगी कि दरअसल हमारा दिल किसके लिए धड़कना चाहिए। चुनी हुई सरकार के फैसलों को आप दरकिनार करके ऐसी अराजकता फैला रहे हैं तो आप क्या संदेश देना चाहते हैं? कि आपको कोई फर्क नहीं पड़ता? जनहित को आप ताक पे रख के ऐसे फैसले लेंगे तो जनता फिर यही कहेगी कि आप कॉरपोरेट के हाथों बिक गए।